यदि आप किसान मुद्दा तो सेंटर का चलो कोई बात नहीं, मान लिया जी सेंटर सुलझावेगा, लेकिन ये मुद्दा तो अपना था। और पंचकूला के अंदर आप अध्यापकों की सफाई कर रहे हो लाठी मार मार कर। जब ये नेता बढ़ते कैथल में, चंडीगढ़ में जाके सारे एक है, कट्ठे पैग लगावे, कट्ठे रोटी खावे, कट्ठे मौज मारे, कट्ठे सोवे, कट्ठे ताश खेले, इनकी कोई नेतागिरी नहीं। कहा तो मेरे को पंद्रह सौ करोड़ रुपए का जवाब मिलना चाहिए था और उन्हें जवाब देना चाहिए था, कहा मैं सस्पेंड कर दिया।
तो अब वो कहाँ गया पंद्रह सौ करोड़ का मुद्दा, क्यों नहीं उठा रहे आप?
हवा के ले गया था, हवा तो मैं आज भी ले रहा हूँ, जिसकी हवा लिखड़ी के तो मर गया।
जैसे कि आज के बाद khattar के खिलाफ नहीं बोलना, ऐसा हुआ था क्या?
हाँ हुआ था, दो डीएसपी थे, एक डीएसपी रात को मेरे को ग्यारह बजे मारने के लिए आया था।
हम्म हम्म तो आज आप दोषी हैं नहीं, चलान हमने सुना है आपके खिलाफ पेश हुआ है।
हाँ चलान पेश। यार एक बताओ, ये कोई तो केस नहीं है, छः साल तक ये बताओ सरकार कहाँ थी, सबूत कहाँ थे, कहाँ जज था, कहाँ सरकार थी, कहाँ पुलिस थी? मैं क्यों गाऊंगा? अच्छा जूते भी खाओ और गीत भी गाओ, क्यों मेरा लठहर है? मैंने कहा था।
नमस्कार, मैं डॉक्टर विनय गुप्ता, SANSAR KRANTI से देसी देख वो भी बिना ब्रेक। हमने राजनीति में लोगों को फर्श से अर्श तक भी पहुंचते देखा है और अर्श से फर्श पर भी उतरते देखा है। ऐसा ही एक व्यक्ति हमारे साथ मौजूद है जो अपनी लोक गायकी से मशहूर इतना हुआ कि उसे रातों रात हरियाणा सरकार के एक विभाग का चेयरमैन तक बना दिया गया। लेकिन फिर अचानक ऐसा क्या होता है कि उसे उस पद से ना केवल हटाया जाता है, जेल, पुलिस और अब कोर्ट के चालान उससे भुगतने पड़ रहे हैं। इस समय हमारे साथ मौजूद हैं ऐसे ही एक मशहूर गायक रॉकी मित्तल। नमस्कार रॉकी भाई।
सारे भाइयों को राम राम।
जी
ये चलान नहीं भुगत रहे, ये तो हमारे नेताओं का प्रसाद, हमारे नेताओं का प्रसाद है, प्रसाद दे रहे हैं ये मेरे को।
करम भुगत रहे, करम भुगत रहे। <laughs> तो भ्रष्टाचार का मुद्दा उठाने की सजा मिली या khattar के खिलाफ आवाज उठाने की सजा मिली?
बिल्कुल गलत है। मैं भ्रष्टाचार के मुद्दे उठाए तभी तो khattar साहब ने हटाया, और जब khattar साहब के खिलाफ भ्रष्टाचार के गाने गाए और बनाए और फिर उसकी सजा मिली, मैं जेल गया।
हम्म लोग कह रहे हैं कि जैसे ही आपको पद से हटाया गया तब आपने खिलाफ बोलना शुरू किया, उससे पहले आप कुछ बोलते ही नहीं थे।
नहीं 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 नहीं, लोग ना शायद पूरी हिस्ट्री पढ़ते नहीं है।
हम्म आप बताइए ना।
जब मैं हटा था उससे पंद्रह दिन पहले मैंने पंद्रह सौ करोड़ का एक लेटर लिखा था सीएम साहब को। मैं कहा जी इसके ऊपर जवाब दो, ये पंद्रह सौ करोड़ रुपये खर्च तो हो गए लेकिन पब्लिसिटी नहीं हो पाई। पब्लिसिटी तो जीरो है हमारी, पंद्रह सौ करोड़ की रकम है। मैं कम से कम ज़्यादा तो कहते नहीं पंद्रह सौ स्कूल हरियाणा के अच्छे बन जाते या मोहल्ला क्लिनिक बन जाते, लेकिन हमने इतना पैसा क्यों बर्बाद किया? तो सीएम साहब ने मेरे को बुला के बोला कि आज के बाद ये लेटर नहीं लिखना। तो फिर मैं क्या करूं? कहता जो नौकरी है तो लेता रहो। मैं कहा जी मुझे ऐसी नौकरी की जरूरत नहीं है। कहता कोई बात नहीं, मैं बाहर आया, सस्पेंड कर दिया। कहा तो मेरे को पंद्रह सौ करोड़ रुपए का जवाब मिलना चाहिए था और उन्हें जवाब देना चाहिए था, कहा मैं सस्पेंड कर दिया।
तो अब वो कहाँ गया पंद्रह सौ करोड़ का मुद्दा, क्यों नहीं उठा रहे आप? तो भ्रष्ट हाँ।
वो विपक्ष का काम है, मैं तो उठाता हूँ। विपक्ष तो देखो, जिस टाइम मेरे को जेल भेजा, मैंने भ्रष्टाचार का मुद्दा उठाया, उस टाइम भाई साहब मैं इक्कीस दिन की जेल भेजा और उस टाइम विधानसभा सत्र चल रहा था। उस टाइम तो कोई विपक्ष का किसी भी मानस ने और किसी नेता ने न्यू को नहीं बोलिया मेरे रॉकी मित्तल को जेल क्यों भेजा। जिस टाइम मैंने पंद्रह सौ करोड़ का मुद्दा उठाया उस टाइम तो मेरी बात कर रहे थे, दीपेंद्र हुड्डा ने भी बात करी
किस चीज से रिलेटेड था वो पंद्रह सौ करोड़ का मुद्दा?
पब्लिसिटी का, पब्लिसिटी का मैं चेयरमैन था, मेरे को अब तक तो एक रुपया का भी कोई नहीं पता था।
हम्म
और उनकी पंद्रह सौ करोड़ रुपये लगा दिए सीएम पे, छह साल में ढाई सौ करोड़ रुपये एक साल का बहुत बड़ी बात हो भाई।
तो आपको नहीं पता लग पाया जब ये घोटाला हो रहा था, तो चेयरमैन थे।
पंद्रह सौ मैं तो बार बार पूछता था लेटर लिख के।
हम्म, किससे पूछते थे?
पहले सीएम साहब के जो ओएसडी थे उससे पूछता था, सीएम साहब को बोलता था नीरज दफ्तवार, सीएम साहब को बोलता था, कोई सुने को नहीं था।
हम्म, कौन था ओएसडी? हम्म,
जब मैंने प्रेशर डाला ठहके मैं सस्पेंड कर दिया, और जब मैंने और प्रेशर डाला गाने बना दिए ठहके जेल में भेज दिया। ये कोई समाधान नहीं है, ये कोई जिंदगी का समाधान नहीं है भ्रष्टाचार रोकने का।
लोग कह रहे हैं कि आप मोदी की, लोग कह रहे हैं आप मोदी की ज्यादा हवा ले गए थे, मोदी भक्त के नाम से मशहूर थे, तो मोदी बचा लेगा इसलिए आप khattar से पंगा ले रहे थे।
मैं तो मैं फिर बचा तो लिया, इक्कीस दिन बाहर आ गया भागड़ा दिन, हवा के ले गया था, हवा तो मैं आज भी ले रहा हूँ, जिसकी हवा लिकड़ी के तो मर गया। अरे बावड़ो जो कहते नहीं तो हवा खा रहा था, उन मनुष्य ने मैंने पूछना चाहूँ जिस मानस की हवा लिकड़ गई वो तो मरे जावे, वो मर जिंदा को नहीं, वो तो मरे ले है। और ये इस तरह ही पता कौन बात करें, कुछ चापलूस और चमचे हैं, नहीं सोचो रॉकी मित्तल के खिलाफ कमेंट डाल देंगे और माने भी पद मिल जाएगा, कुछ नहीं पद पुद मिलता। जिसने दस साल गाने गाए और नो वोट भी दी, नोट भी, सपोर्ट भी, जब उसे दी वह जेल भेज दिया था ना कि मैंने भाई चमचागिरी करना छोड़ दो। और गण करे तो फेसबुक पे सवेरे उठे शाम तक नहीं देखते रहे किसने क्या बोला और के लिखा के गाल दिया। करमू भाई बोले मेरे ते बहुत उल्टा लिखा, मैं कहा टेंशन लिए कर दे, एक लाख में एक, एक हज़ार कमेंट भी आ गए ना तो सिर्फ एक परसेंट होए ना तेरे गाली देने वाले, नाइन्टी नाइन तो तेरी तरफ है ना, टेंशन सब बहुत नहीं लेनी। एक ही बात बोलूँगा भाई, ईमानदारी की लड़ाई लड़ी है, जब तक न्याय नहीं मिलता हरियाणा में बीजेपी की कभी भी प्रचार प्रसार नहीं करूंगा, बीजेपी का कोई सपोर्ट नहीं करूंगा, और बीजेपी के जब तक कोई गाने नहीं बनाऊंगा जब तक न्याय नहीं मिल जाता।
जब आप अंदर जेल में सीआईए वगैरह आपको लेके गए थे, बाहर ये चर्चा हो रही थी कि आपको डराया धमकाया जा रहा है पुलिस की तरफ से कि आज के बाद khattar के खिलाफ नहीं बोलना, ऐसा हुआ था क्या?
हाँ हुआ था, दो डीएसपी थे, एक डीएसपी रात को मेरे को ग्यारह बजे मारने के लिए आया था, वो तो मेरी सूझबूझ थी कि मैं बच गया, और कुछ एक दो लोग थे इसके कारण मैं बच गया।
हम्म, हम्म,
और एक बंदा मेरे को डेढ़ घंटा तक धमकाता रहा, भाई तेरे ऊपर अब मर्डर का केस डाल देंगे, बलात्कार का केस डाल देंगे। लड़कियों को कॉल कर रहा था बार बार, वीडियो कॉल दिखा रहा था बार बार, उसका, उसके खिलाफ मैंने इस्तिगासा भी डाला है, उसके खिलाफ मैंने सीबीआई की जांच की मांग भी करी है और मांग भी होगी पूरी मेरी। मैंने अमित शाह जी को लेटर डाला है, मैंने मोदी जी को लेटर डाला है, और मैंने अब हाई कोर्ट में जा रहा हूँ। अब मैं अशोक भाई के पास आया था, जो मेरा सारा काम, मेरे दोस्त भी हैं, एडवोकेट भी हैं और बार के ऐसे उनके प्रधान भी रह चुके हैं। और जब भी मैं यहाँ पे आया अपना दुखड़ा लेकर, इनका दुखड़ा मेरे से भी ज़्यादा था। इनकी गाड़ी पहले एक चोरी होगी, इसने पुलिस में जाके रोड़ा पाया, फिर पुलिस ने ढूंढ के दे दी। जब थोड़े देर में ठंडा हो गए चोर, फिर चक्कर लेके।
जी, जो कैथल,
मैं तो समझ में नहीं आती कैथल की पुलिस चोर सिपाही का खेल कैसे खेल रही है। कभी चोर है भी, कहते पुलिस है भी। एक चीज़ एक बार चोरी होगी पुलिस को पता है, फिर वो चोरी हो जाती है। मेरे को यही समझ में नहीं आती हो क्या रहा है कैथल के अंदर।
तो आज आप दोषी हैं नहीं, चालान हमने सुना है आपके खिलाफ पेश हुआ है।
हाँ चलान पेश, यार एक बताओ, ये कोई तो केस नहीं है। छः साल तक ये बताओ सरकार कहाँ थी, सबूत कहाँ थे, कहाँ जज था, कहाँ सरकार थी, कहाँ पुलिस थी। तीन बार खुद पुलिस ने कैंसिलेशन भेजा मेरा केस, केस के अंदर रॉकी मित्तल नहीं है, तो कि रॉकी मित्तल रातों रात दोषी हो गया। यदि इस भ्रष्टाचार के मैंने आवाज़ उठाई तो मैं दोषी हो गया।
इसका मतलब कोई आरटीआई वाला कैथल वाला है, वो भ्रष्टाचार की मांग उठाएगा उसके खिलाफ, मान लो कोई ना कोई मामला, आप मान लो मामला उठाते हो विनय भाई आपके खिलाफ केस, इसका मतलब तो गुंडागर्दी हो जाएगी। भाई कोई भी भ्रष्टाचार के मुद्दे उठाएगा, आम जनता के मुद्दे उठाएगा, उस पर दो चार केस चेप दो, कोई बोलेगा नहीं। अरे एक केस देख के दस वैसे नहीं बोलते।
लेकिन khattar की तो बड़ी तारीफ करते हैं बीजेपी वाले की, इससे ईमानदार तो मुख्यमंत्री नहीं है हमारे पास।
वो तो बेचारे मजबूरी में कर रहे हैं कि माने भी कोई ना कोई पद मिल जाए, मिलना मिलाना कुछ नहीं। जब सात साल में उनकी कुछ नहीं मिला, आगे कुछ नहीं मिलता भाई, डेढ़ साल का बात रहेगी, डेढ़ साल पाछे तो अगले चुनाव की रैलियां शुरू हो जाएंगी और अगला काम शुरू हो जाएगा। जिनकी सात साल में अभी तक कुछ नहीं दिखा, क्या मिलेगा उनकी। कैथल की हालत देख लेना, कैथल के विधायक खुद नहीं बोल रहे हैं बेचारे कि मेरी चलती नहीं है, मजबूरों के। एक विधायक के नहीं चलती, आम आदमी मेरे गाना में क्या था, एमएलए मंत्री रोते फिरते अधिकारियों की मनमानी। मैं तो पहला गाना गाना लग रहा था, फिर तो विधायक ने भी अंदर गेड़ दो, वो भी सरकार के खिलाफ बोल रहे हैं।
लीला की आपने बात करी कि विधायक की कोई नहीं सुनता, लेकिन आपकी अभी भी विज और मोदी सुन रहे हैं, तो आप ही विधायक क्यों नहीं बन जाते? बोलो, लड़ोगे चुनाव?
भाई मेरी बात सुनो, अच्छे लोगों ने कौन वोट दे बेचारे ने, अच्छे ने तो नहीं कह दे रहे इसके पल्ले के है, और जिसके पल्ले है फिर बाद में कह दे है भाई मेरी चलती है कोनी, एक जगह दिल्ली बैठ जाए। अरे कैथल है ये, एक बंदा यो कहता है कि मैं चौबीस घंटे के अंदर मुजरिम नहीं पकड़ा तो मैं धरना दूंगा, और सात दिन के बाद पता कदा है रणदीप सिंह सुरजेवाला सात दिन के बाद आया, पेवा चौक पर जाम लगा दिया और चार बजे तो मुजरिम पकड़ दिया, ग्यारह बजे धरना देने लग गया। अरे कैथल वाले ने क्यों बेवकूफ़ बना रहे हो? एक कह मेरी चलती को नहीं, अरे एक अपना सत्तर हज़ार वोट लेकर दिल्ली बैठ गया, क्यों फ्रेंडली मैच खेल रहे हो? सत्ता विपक्ष और कैथल फ्रेंडली मैच खेल रहे हैं और पिस कौन रही है कैथल की आम जनता।
क्या रॉकी मित्तल चुनाव में उतरेगा khattar के खिलाफ या लीले के खिलाफ?
नहीं, जब चुनाव आएगा विधानसभा का तब देखा जाएगा, चुनाव की बार पक्का लड़ूंगा, पक्सो एमएलए का चुनाव है, चेयरमैन को क्या लड़ना है, एमएलए का चुनाव लड़ूंगा और पक्का लड़ूंगा, और अच्छे किसी बड़े नेता के खिलाफ लड़ूंगा हरियाणा में।
हम्म, पक्का लड़ोगे? एमएलए या चेयरमैन? khattar के खिलाफ लड़ेंगे?
हो सकता है टाइम बताएगा, हो सकता है। अभी तो जो मोदी जी का आगे गुहार लगाई है, यदि न्याय नहीं मिलता पता नहीं क्या भी हो सकता है। पॉलिटिक्स तो संभावनाओं का खेल है, लेकिन ना झुकेंगे ना रुकेंगे, यूं ही पूरे हरियाणा की आवाज़ उठाते रहेंगे। और जितने भी अभी मेरा कुछ दिन के बाद छत्तीस जात के भाईचारे के पर गीत आ रहा है, जो ये राजनीति हरियाणा की है, ये जाट है ये नॉन जाट है, तो ये खत्म करनी है। ये बेवकूफ़ बना के पिस कौन रहा है?
कौन बना रहा है बेवकूफ?
जनता को नेता बना रहे हैं, सारे बना रहे हैं।
कौन सी पार्टी के नेता?
कोई जाट के नाम पे वोट मांग रहा है, कोई गैर जाट के नाम पे मांग रहा है, हमारा भाईचारा खराब कर दिया। और नेता, एक बात बताऊं आपको, जब ये नेता बढ़ते हैं कैथल में, चंडीगढ़ में जाके सारे एक है, कट्ठे पैग लगावे, कट्ठे रोटी खावे, कट्ठे मौज मारे, कट्ठे सोवे, कट्ठे ताश खेले, इनकी कोई नेतागिरी नहीं। ये जब तक चुनाव है, जब तक जाट गैर जाट है, वहाँ जीत के जाने के बाद कोई जाट नहीं, कोई गैर जाट नहीं, सारे नेता नेता होता है, सबको अपनी कुर्सी का लालच है।
गाने गा के मोदी को पटा लिया, गाने गा के विज को पटा लिया, आप किसको पटा रहे हो?
नहीं पटाने वाला तो काम नहीं है। अरे गाने तो मैंने khattar साहब की बहुत गाए थे, जब पटना होता तो वही पट जाता। ऐसा कुछ, ऐसा कुछ नहीं है।
तो कोई कमी रहेगी?
गीत जिसके लिए गाता हूँ ना मैं, वो पॉपुलरिटी भी होती है उसकी, और सच्चाई के ऊपर गीत गाते हैं। मान लो वी साहब अच्छे इंसान है तो उनका गीत गाया, मेरे को तो कहता हूँ कांग्रेस वाले अच्छा काम करना शुरू करते हैं, मैं तो उनके भी गीत गा दूंगा।
पीछे मैंने आपके चैनल पर राव इंद्रजीत की बात करी और उनके बारे में बोला कि कैसे नेता है। आप लोगों ने पता नहीं क्यों मेरा इंटरव्यू उड़ा दिया, मेरे को बड़ा गुस्सा है।
जी
लेकिन
हम्म, उस बात मैंने आपको बोला है कि उस बात का, उस बात का जवाब मैं दूंगा।
इंटरव्यू के बारे में बता दूंगा जी आपके बारे में। जींद एक सतीश है, वो कोई वीडियो अपलोड कर रहा था, नेटवर्क की दिक्कत में अगर वो आपके, आपकी वीडियो पे डिलीट का ऑप्शन आ गया, जहाँ वीडियो डिलीट होगी।
अब लोग पता क्या सोचे हैं, उस, उस इंटरव्यू के बाद लोग सोचते हैं कि रॉकी मित्तल डर गया।
अच्छा, रॉकी को किससे डर लगता है?
लगता है भगवान से, भगवान से लगता है।
अच्छा, khattar से नहीं लगता?
मैं कह रहा हूँ सिर्फ भगवान से लगता है, घर वालों से लगता है। अच्छे मेरे दोस्त हैं जैसे शोक भाई हैं, ये मुझे कहते हैं ये नहीं ये करना है तो लगता है। लेकिन ऐसे अरे किसी राजनीति वाले से डर लगता है, किसी भी राजनीति वाले से डर लगता है, चाहे सत्ता हो चाहे विपक्ष हो।
khattar से डर लगता है?
आम जनता का जी एक सवाल हो रहा जी, khattar साहब की कल्ले कल्ले के चला रहे, किसी भी विधायक की वो सुनता नहीं, किसी का काम नहीं करता, किसी विधायक की चलती नहीं,
हाँ जी,
मैंने घर बंचवा दी मैं भाई रिश्ते में
एक पुलिस वाला भी नहीं मानता।
वो तो हमारे कैथल वाले एमएलए साहब कह रहे हैं कि भाई मेरी चलती नहीं है, जो चलती होती तो बेचारा क्यों बोलता। मैंने यहाँ गाने गाए थे भाई कि किसी की नहीं चलती, ना मंत्री की ना एमएलए की, एक भी साहब अड़े और बाकी कोई नहीं अड़ता। और जो अड़े करते ना पिछली बार ओपी धनखड़, कैप्टन अभिमन्यु जी, रामविलास शर्मा जी, विपुल गोयल जी, उनका तो बेचारे का सारे का पत्ता साफ कर दिया, वो तो घर बैठे हैं, ठीक है ना।
क्या कुछ गलती भी हुई? आप इतने बड़े पद पे रह के लोगों का और भला कर सकते थे, आम जन की हेल्प कर सकते थे, लेकिन आप अपनी गलती की वजह से क्या हट गए?
अरे भाई कोई गलती कोई नहीं हुई, सीएम साहब चलने को नहीं जिस तरह सीएम, मेरी बात सुनो, मैं तो एक चेयरमैन था, जब एमएलए मंत्री की नहीं चलती मेरी कड़ा चलने देगा वह। मैं तो जो भी चलाऊं धक्का तो चलाऊं, जो गलत काम हो कड़ के बैठ जाऊं। मैं तो कैथल ने आज भी कहा भाई जिस तरह विधायक जी ने हाथ खड़े कर दिए कि मेरी नहीं चलती, और भाई सुरजेवाला जी अपने राहुल गांधी जी के साथ डट रहे हैं, तो भाई जे थारा अच्छा कोई काम हो और सही काम हो और कोई अधिकारी नहीं सुना तो मन ने फोन करो, आप तो दस दिन मैं आऊँगा और उस अधिकारी का मैं धरना दूंगा, देखता हूँ सुनता कैसे नहीं।
अभी आप मोदी के गाने गा रहे हैं, विज के गाने गा रहे हैं, आप पार्टी में है, बीजेपी में है?
मैं मोदी जी के कोई गीत नहीं गा रहा, मैं विज साहब का भी पर्सनली गाया, बीजेपी का कोई गीत नहीं गाया भाई।
हाँ, विज के गा रहे हैं।
ना मैं बीजेपी के जब तक गीत गाऊंगा जब तक न्याय नहीं मिल जाता। मैं क्यों गाऊंगा? अच्छा जूते भी खाओ और गीत भी गाओ, क्यों मेरा लठहरा है? मैं नहीं गाता, मैं उसका काम करूंगा जो अच्छा इंसान है, हरियाणा की भलाई के बारे में सोचता है। और मैं तो एक जनवरी तक बाट देखूंगा, उसके बाद तो भाई साहब अपना न्यूज देखेंगे, जो हरियाणा का भला कर सका आप उसका साथ देंगे।
अब हाँ रॉकी, तो फिर अब बीजेपी में है, कौन सी पार्टी में जा सकते हैं?
अभी बीजेपी में जो अच्छा भला करेगा अपन एक भाई देखो मेरी बात सुनो, यदि मैं तोड़ करता कि मैं तो बाज रहा हूँ तो यहाँ लोग कंधे, या बीजेपी वाले कंधे रॉकी मित्तल तो तैयार बैठा था, बुआ तैयार बैठी थी, फूफा लेना है क्या, फलाना ढिमकाना के कंधे नहीं कि कंधे, इनके टोटके तो दुखी होकर मैं गए ही नहीं।
अभी किसी पार्टी में है
मैं एक साल तो इन्हें की बाट देख लो क्या करेंगे, इनके करना कराना कुछ नहीं। जब विधायक के बेचारे रोंदे फिरे, एमएलए मंत्री रोंदे फिरे, चलती नहीं, सारा दिन मंत्री का यह टेंशन रहे, तने कदे टह दे khattar साहब, तने कदे टह दे khattar साहब, तेरी एमएलए तोड़ा जाकर रोएगा। नहीं बताओ भाई, जितना रोना इकट्ठे हो गए तुम क्यों नहीं रोते? एक एक जनता में रोने की के एक बताओ भाई साहब, ये जनता का कोई जवाब है क्या कि मेरी चलती नहीं है? है कोई?
तो क्या करना चाहिए लीलाराम?
धरना देना चाहिए, पचास अपने अधिक उसको लो कार्यकर्ताओं को ठा धरना दो कार्य उसका अधिकारी का।
किसके? अधिकारी के।
अधिकारी की हिम्मत क्या है? जब हम चेयरमैन थे ऐसा कोई हरियाणा के अंदर अधिकारी है जो हमारी नहीं सुनता था। आज भी अधिकारी की क्या हिम्मत है, नहीं सुनेगा। दम होना चाहिए, ईमानदारी होनी चाहिए।
घर वाले नहीं रोकते आपको khattar के खिलाफ क्यों बोलते हो?
मेरे घर वाले क्यों रोकेंगे? शेरों को रोकता है क्या? जब शेर नहीं शेर को पैदा करती है, नहीं थोड़ी पैदा करती है। बेटा उससे फलाना डर रही है, उससे फलाना डर रही है, वो तो मैं खुले शेर आ। पहले डरता था मैं, जब पद पे था, अभी नहीं डरता।
वही मैं कह रहा ना, पद पे रहते थे तो आप सवाल नहीं उठाते थे।
भाई देखो पिंजरे का शेर हुआ थोड़ा बहुत डर भी लगा है, कोई अंगली भी ला दे, कुछ ला दे, शेर बेचारा क्या करेगा भीतर बढ़िया। जब बाहर निकल जाए फिर तो कोई पंगे ले नहीं सकता भाई, फिर तो नंगा कर दिया, ठोक कर नंगा कराए। लेकिन एक हरियाणा के दोस्तों एक बात कहना चाहूँगा सारे मेरे भाइयों को, अभी मेरे एक हरियाणा के भाईचारे पे गीत भी आ रहा है, ये मैं लगातार पाँच छः गीत भाईचारे पे बनाऊंगा। हमने नेताओं को समझना चाहिए और इस पॉलिटिक्स को समझना चाहिए। नेता वही है, पार्टियां नहीं आ जाए, चेहरे वही हैं, इनके कई क्षेत्र बदल जाते हैं, इनके स्टाइल बदल जाते हैं, कभी जाट के नाम पे आएंगे, कभी नॉन जाट के नाम पे आएंगे। ये आम जनता को समझना चाहिए, ना कोई जाट ना कोई नॉन जाट, छत्ती बिरादरी की बात होनी चाहिए। मैं भी एक गांव का पैदा हुआ हूँ, गांव में जब रहा करते सारी जातें एक होया करती और एकता होती थी, एक दूसरे को हम सहयोग देते थे। आज ये जमाना खड़ा गया, सिर्फ जो फूट पड़ी है हरियाणा के अंदर, ये सिर्फ पॉलिटिक्स के कारण पड़ी है। ये अपना उल्लू सीधा करें, पीछे कौन जनता, मरे कौन जनता। आज तक हरियाणा में एक भी नेता का नाम बता दो या कोई भी लड़ाई हुई हो जिसमें नेता के कपड़े तक पटे हो, पटे कौन है? आम आदमी, आम लोग मरे। फिर क्या बोल लगा हम मरे पाछा मुआवजा दे दो, वो बेचारा मुआवजा लेके मरने वाला तो मर गया ना भाई। किसी को बीस लाख
हम्म, कुछ दो पंक्तियां सुनाएंगे उस गाने की जो आपने नया बनाया?
बीस लाख किसी को मुआवजा दे दिया, नौकरी नौकरी भी दे दी, लेकिन मरने वाले का क्या कसूर है? वो तो बेचारा चला गया ना, वो तो बेंट चढ़ गया ना इन आंदोलनों की। लेकिन एक ही बात कहूँगा मेरे भाइयों, सारे इकट्ठे हो लो, छत्तीस जात की बात करो। कई चैनलों के अंदर मैं देखता हूँ जा जात पात की बात करते कई, अरे तुम भी इकट्ठे हो लो, तुम भी इकट्ठे हो लो। उनकी भी न्यू कहना चाहिए भाई एक जात के लोग इकट्ठे नहीं हो लो, छत्तीस बिरादरी के लोग इकट्ठे हो लो। और जब तक अब वहाँ पार्टी ने, केजरीवाल जी ने बदला नहीं इतिहास, वहाँ कोई नेता नहीं आया पुराना, सारे के सारे नए। और तीसरी बार सरकार ना बनी हो तो बता।
तो आम आदमी पार्टी की तरफ जो रुझान है आपका, आम आदमी पार्टी की तरफ रुझान है आपका।
अरे ये ये परिवारवाद कब तक चलेगा? नहीं, मेरी रुझान नहीं है, मैं उदाहरण दे रहा हूँ, मेरा रुझान कहीं नहीं है, मेरा रुझान उसकी तरफ है जो अच्छे हरियाणा काम करेगा। एक बताओ भाई, इनकी ठेका ले लिया, पहला दादा, फिर बेटा, फिर बेटा, फिर आगे पोते, फिर पड़पोते। अरे हरियाणा की आम जनता का नंबर कट लगेगा। और इनकी जितनी पीढ़ी बढ़ती जाएंगी, इनकी पार्टियां बढ़ जाएंगी, इनके कैंडिडेट भी घर के बढ़ जाएंगे, और पाँच पाँच सात सात एक एक घर के बढ़ के आने लग जाएंगे। अरे लोगों फिर थारा नंबर कद लगेगा? जागो, जितने तुम सोए पड़े हो जागो। rocky mittal ने इसीलिए पद छोड़ दिया अपना, आप लोगों को जगाने के लिए। मेरा कोई लालच को नहीं, मैं भी चापलूसी करता, मैं भी पानी मारे जाता और करोड़ों रुपये डकार लेंदा। जब मैं आज करोड़ों रुपये डकार लेता ना, मैं बोलने की मेरी औकात को नहीं रही थी भाई। मैं जब बोल सकूँ जब ईमानदारी है।
अरे जो एक बताओ, दो दो डीएसपी ने मेरे को मारने की कोशिश तक करी रहे कैथल के भाईचारे के लिए, इक्कीस दिन भीतर ठोका रखा।
क्या वो अभी भी कैथल में ही है वो डीएसपी?
अरे इक्कीस हाँ, एक तो मेरे ख्याल बाहर चला गया दिलीप सिंह, अरे कुलवंत बिश्नोई में तो नाम भी बता रहा हूँ। इनकी शर्म आनी चाहिए, एक चमचागिरी करे सरकार की और सीएम की कि रॉकी मित्तल ने मार दो। इन लोगों ने मेरे को जब जयपुर लेके गए, इन लोगों ने मेरे को इनकाउंटर करने की कोशिश करी। वो तो एस एच और जो साथ में पुलिस वाले थे वो दिमागदार थे, इनकी गाड़ी पलटने की भी कोशिश करी, भाई पांच चार पुलिस वाले भी मर जाएंगे ना, रॉकी मित्तल मर जाए कोई फर्क नहीं पड़ता। ये खुद वर्डिंग थी डीएसपी की, हमारे दो चार अधिकारी मर जाए ना कोई फर्क नहीं पड़ता। क्या इतने गिर गए तुम एक रॉकी मित्तल को दबाने के लिए? क्या इतना खौफ है रॉकी मित्तल का? मुगलों के टाइम में और अंग्रेजों के टाइम में उसी को दबाया जाता था जिसे खतरा होता था। मैं खुश हूँ, मैं किस्मत वाला हूँ, कैथल की ऐसी जन्मभूमि, ऐसे जन्म लिया मैंने कैथल की भूमि पे, पवित्र भूमि पे, कि आज एक आदमी का इतना खौफ है कि वो जेल तक डालना पड़ा। फिर भी वो डरता नहीं है, डूब कर मर जाना चाहिए उन लोगों को जो लोग मेरे पीछे लगे हुए हैं।
दो पंक्तियां सुनाएंगे उस गाने की जो छत्तीस बिरादरी में बनाया है?
अभी मैं लिख रहा हूँ, मैं बताऊंगा तो मेरे से पहला कोई और बना के खड़ा हो जाएगा, लेकिन जल्दी होगा, सबसे पहले आप लोगों को भेजूंगा। और गाना इतना ज़बरदस्त होगा, ना जाट ना नॉन जाट, बात करो भाईचारे की। इसकी एक पंक्ति है, भाईचारे की बात करेंगे, मैं सबको एक करने की कोशिश करूंगा। और जो लोग कोई भी है छत्ती बिरादरी का जो माहौल खराब करना चाहे उसके घर जाके हाथ जोड़ेंगे, पैर पकड़ेंगे, भाई तू छोड़ दे, इस भाईचारा ने कायम कर ले। और मैं गारंटी कहता हूँ भाईचारा जब बचा करे इन राजनीति वाले का पेंडा छुटवा के, ये तो बेवकूफ़ बना देंगे ना तुम कभी चंडीगढ़ गेड़ा में रहो, पता लग जाएगा ये राजनीति वाले इकट्ठे क्यों कर रहे हैं।
आज रॉकी मित्तल कहाँ है? गायक है, अपराधी है, नेता है, आम आदमी है?
भाई सरकार का नाम का तो अपराधी हूँ
हम्म, अपनी तरफ से क्या है?
मैं। अप, मैं गायक तो कभी था भी नहीं, मैं तो मोदी के प्रेम प्यार में गीत गाए थे। और मैं कोई गायकी कोई मैं भजन मंडली थोड़ी हूँ, कोई वो थोड़ी गाता हूँ, बिजनेसमैन का बेटा हूँ, किसान का बेटा हूँ, अरे कंपनी चलाता था। भाई मैं तो नेतागिरी करूंगा, ठोक का करूंगा और पूरे हरियाणा की करूंगा।
ऐलनाबाद उपचुनाव के बारे में क्या कहना चाहेंगे?
भाई चार पाँच दिन तक तो देखो मेरी बराबरी थी, और मैंने एक बात ही बोली थी भी कुछ बड़े नेता यदि वहाँ पे गए बीजेपी प्रचार में गड़बड़ भी हो सकती है।
किस तरह की गड़बड़?
भाई लोग उनसे दुखी हैं, इतने गोविंद कांडा साहब से दुखी नहीं है। गोविंद कांडा जी खुद यदि आज़ाद लड़ते तो एक तरफा जीतते। अभी गोविंद कांडा जी बीजेपी के से लड़ रहे हैं तो देखो फाइट है, अब टक्कर वाली बात है, यदि वो ऐसे लड़ते तो एक तरफा जीत जाते। लेकिन बीजेपी के नेताओं से, कुछ नेताओं से, बड़े नेताओं से आम जनता को बड़ी चिढ़ है।
किसके चांस लग रहे हैं ऐलनाबाद जीतने के?
मैं कहता हूँ फाइट है। और बाकी अभय चौटाला के और गोविंद कांडा के।
किसके किसके बीच में फाइट है? अब पूरे हरियाणा में किसकी लहर है आने वाले टाइम में लग रहा हो?
आने वाले टाइम के अंदर तीसरी पार्टी आएगी ना, बीजेपी कांग्रेस के साथ साथ एक तीसरी पार्टी आएगी।
कौन सी? जेजेपी?
नहीं, जेजेपी को तो यार छोड़ो, मैं तीसरी पार्टी कर रहा हूँ और जेजेपी और बीजेपी तो एक ही हो गई, इनको अलग मत समझो।
अच्छा,
ठीक है ना। इनका तो बाप बेटे वाला रोल है, इनकी अलग नहीं है, ये ये तो इकट्ठे हैं, ये छोटा भाई बड़ा भाई ऐसे इकट्ठे हैं। अगली बार चाहे आप पार्टी आओ, चाहे कोई तीसरा फ्रंट आओ, चाहे कोई नई पार्टी आओ, जो अगली बार टक्कर होगी तीसरी पार्टी को होगी, क्योंकि आम जनता समझ चुकी है नेताओं की चालों को और नेताओं को भी कि कुछ को नहीं रहा, सारे इकट्ठे हो लो और नवे नवे छोरे ने चुनो जो विकास करा सकें। इन ए बताओ है,
क्या किसी पार्टी ने आपको अप्रोच किया? किसी पार्टी ने आपको अप्रोच किया कि रॉकी भाई हमारे साथ आ जाओ?
हाँ कहिए नहीं, आप पार्टी भी संपर्क में है, कांग्रेस भी संपर्क में, इनेलो वाले भी मेरे भाई हैं।
किसने? तो आपका क्या जवाब है? आपका क्या जवाब है?
मैंने बोला भी तेल देखो, तेल की धार देखो, पंजाब चुनाव के बाद पंजाब चुनाव की बात देख रहा हूँ, और उसके बाद फिर हरियाणा के लोगों में घूम फिर के दिवाली के बाद पूरे हरियाणा में घूमूंगा, और जिसका भी जैसा पब्लिक कहेगी, दोस्त कहेंगे, क्योंकि मेरे साथ सत्तर अस्सी वो लोग हैं जो या तो एमएलए रह चुके हैं या मंत्री रह चुके हैं या जैसे विधानसभा अध्यक्ष रह चुके हैं या कोई चेयरमैन रह चुके हैं, ऐसे मेरे साथ बहुत लोग हैं। हम इकट्ठे, एक ग्रुप है हमारा सत्तर अस्सी लोगों का, इकट्ठे जाएंगे जहाँ जाएंगे।
कृषि कानूनों के बारे में क्या कहना चाहेंगे? धरना काफी लंबा खिंच गया है किसानों,
मैं एक बात कहना चाहूँगा, मैं मोदी जी से भी एक बार लेटर लिखूंगा मैं और रिक्वेस्ट करूँगा कि भी जैसे भी ऐसे मिल बैठकर इसको निपटा देना चाहिए। किसान भी हमारे हैं और नेता भी हमारे हैं, व्यापारी भी हमारे हैं, मजदूर भी हमारे हैं, सारे देशवासी हैं। किसान बाद में, देशवासी पहले हैं। और किसान इतने, मैं कहता हूँ बल्कि दिवाली से पहले निपटा दिया जाए ताकि खुशी खुशी अपने घर पे जाके दिवाली मनाएं, इससे बड़ी खुशी की बात।
किस तरह निपटा दिया जाए, किस तरह मांग करेंगे आप?
देखो, जब किसान और नेता बैठेंगे, मेरी गारंटी है मोदी जी मेरी ड्यूटी लगा दो, ये दो घंटे का काम है।
बिल सही है
सीएम साहब यदि चाहे हरियाणा के तो दो दिन में काम निपट जाए, जिस दिन सीएम साहब चाहेंगे। सीएम साहब, जब मोदी जी सीएम साहब की तारीफ कर रहे हैं, इसका मतलब सीएम साहब को चाहिए कि जब इतनी तारीफ कर रहे हैं उनकी बात मानते भी होंगे, जाके कह देना चाहिए कि जी इनकी बातें मान लो और जो भी जायज़ है, बिना उनको दिक्कत ना आए, आपको ना सरकार को दिक्कत आए, और काम खत्म करो जाके। किसान भी दिवाली मनाए, नेता भी दिवाली मनाए, पुलिस वाले बेचारे रोडों पे बैठे ये भी दिवाली मनाए, और पब्लिक भी जो दुखी हो रहे हैं रोडों पे वो भी दिवाली मनाए।
जी?
मैं तो कहता हूँ दिवाली का तोहफा दे देना चाहिए और ये संकट जितना भी है खत्म कर देना चाहिए।
जी रॉकी जी, आपने मेरे से दो सवाल पूछे तो उनका जवाब दे दूं। मैंने आपसे वादा किया था कि मैं लास्ट में आपको जवाब दूंगा कि पहला तो ये कि वीडियो क्यों डिलीट हुई, क्योंकि ये सब तकनीक का खेल है, फेसबुक भी एक टेक्निक है, एक जिसे कहते हैं इंजीनियरिंग है, सोशल इंजीनियरिंग। तो किसी गलतीवश हमारे किसी टेक्नीशियन से वो वीडियो गलती से डिलीट हो गया है। उसमें किसी भी प्रकार का जो आप आरोप लगा रहे हैं कि हमने पैसे लेके या कोई और किसी के मंशा से ऐसी आपकी वीडियो डिलीट की, ऐसा कुछ भी नहीं है।
नहीं, मैं नहीं कह रहा, पब्लिक कह रही है, मेरे को कईयों के
पब्लिक कह रही
देखिए पब्लिक पब्लिक
कमेंट आए,
नाम पर लो जी, नेम ले लो जी, खेड़ा पर ले लो।
देखिए देखिए पब्लिक देखिए एक मिनट, पब्लिक का तो अब तक कोई कमेंट हमारी किसी वीडियो पे नहीं आया है कि आपने वो रॉकी मित्तल की वीडियो पैसे लेके डिलीट की, इसलिए मैं उस आपके उस आरोप को खारिज करता हूं इसके थ्रू कि हमने कोई ऐसी मंशा नहीं है।
मेरे को नहीं लोगों के।
लोगों के भी, आपके भी। किसानों के साथ जाके आप बैठते क्यों नहीं हो? आप बिल का विरोध तो करते हो, किसानों का साथ भी देते हो।
एक बात बताओ, मैं क्यों नहीं बैठता? मेरे साहब में जो किसान आंदोलन में कई लोग काम कर रहे हैं उनके साथ मैं जाता भी हूँ, इनके पक्ष में बात भी करता हूँ। तीन गाने गाए, तीनों में मैंने बात भी करी। मैं तो बीजेपी की कभी मीटिंग हुई उसके अंदर भी नहीं बैठा, मैं स्टार प्रचारक हूँ। अरे भाई साहब वहाँ पे जहाँ पे मैं बैठूंगा जाके, वहाँ ये भी तो हो सकता है कि किसानों के साथ साथ कोई दूसरा हो तो किसान हो किसी पार्टी का, और कंट्रोवर्सी पैदा करते मुझे अपनी इज्जत का भी डर लगता है कि कोई इज्जत ना खराब करे। और दो चारों के साथ हुआ भी ऐसे ही, दो
तो आप किसान
अच्छा, मतलब अगर आप वहां जाकर
चारों।
किसान का प्रचार क्यों नहीं कर रहे जी आप?
बैठेंगे तो किसान आपका आरोप लगे।
आप मेरी बात सुनो, खुद चौटाला, खुद सुनो, खुद ओम, सुनो, ओम प्रकाश चौटाला जी गए, उसको माइक नहीं दिया था एक जगह।
आपने किसान की आवाज उठाने के लिए अब तक क्या किया, क्या किया अब तक किसान की आवाज उठाने?
बलराज कुंडू जी ने बहुत मामला उठाया था, उसको बोले कि नहीं भाई वो आएगा जो इस्तीफा देगा। कई मामले ऐसे हैं भाई जहाँ पे मुझे इस बात का डर लगता है कि जाके कोई मेरे नाम की कंट्रोवर्सी ना हो जाए। मैं किसानों का हितैषी हूँ और हितैषी रहूँगा।
अब तक क्या किया किसानों के लिए,
मैंने किसानों की आवाज़ उठाई, मैं किसानों की आवाज़ उठा रहा हूँ।
कैसे?
मैंने लेटर भी लिखे, तीन गीत गाए, तीनों में किसानों का मुद्दा है। और जो मैं गीत बना रहा हूँ भाईचारे का, एक किसानों से रिलेटेड है, एक किसानों के ऊपर ही है, छत्तीस बिरादरी है।
ये छत्तीस बिरादरी वाला
मैं खुद किसान हूँ, आड़ती भी हूँ।
हमारे पास हमारे पास एक कमेंट हो रहा है, रॉकी मित्तल जी स्टार का प्रचार है जिस तरह, तो किसान का भी क्यों नहीं प्रचार?
किसान का प्रचार करने, सुनो भाई, बहुत जल्दी मेरा गीत आने लग रहा है और किसान मुद्दे पे आने लग रहा है।
किसानों के साथ प्रचारक हो
मैं प्रचारक हूँ, प्रचार के हिसाब से काम करूंगा, छत्तीस बिरादरी के हिसाब से काम करूंगा, सबको एक धागे में पिरोने का काम करूंगा। ये मेरा वादा है मेरे भाई। जो भी मेरा भाई है ना, वो एक बात सोच के चले कि रॉकी मित्तल की बैकग्राउंड निकाल दे। भाई जब मैं चापलूस होता, पानी मार होता, अभी चार साल सरकार के पड़े थे जब मेरे को सस्पेंड किया गया, जब मेरा इस्तीफा लिया गया, लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया मेरे भाइयों। सिर्फ इसीलिए किया की नहीं किया क्योंकि मैं ना तो चापलूसी कर सकता, ना मैं कोई भ्रष्टाचारी हूँ, ईमानदारी की ज़िंदगी जीता हूँ। और ये जो केस ठहलिया किसान मुद्दे पे डाला भाई, किसान के पक्ष में मैंने बयान दिया था दोस्तों, पहले मेरे बयान देख लो पाछले, मेरे सत्रह सोलह सत्रह तारीख के दिसंबर के बयान देख लो, मेरे गाने सुन लो, हर बात में किसान का मुद्दा है। और जब मैंने किसानों का मुद्दा उठाया, जब ये जेल गेड़े गेड़े में और इक्कीस दिन रह रह के आया, जे किसान भाई किसान नेता मेरा थोड़ा सा मुद्दा उठा देंदे, हो सके मैं भीतर भी को नहीं जाऊँ था।
जी। दूसरा जी
उनकी भी चाहिए था किसान नेताओं के रॉकी मित्तल इतना बोल रहा है किसानों के बारे में और इतने गाने गा रहा है, इसके भी बेचारे की सुन लो। मैं किसान भाइयों से निवेदन करता हूँ कि भी मेरी भी सुन ले करो भाई।
रॉकी, वो जो पंचकूला में अभी लाठीचार्ज हुआ है अध्यापकों के ऊपर, अभी थोड़े दिन पहले काफ़ी वीडियोस भी वायरल हुए थी, बर्बर तरीके से पुलिस लाठीचार्ज कर रही है, पुलिस वाले जो अध्यापक है प्रदर्शन कर रहे थे उनके ऊपर कर रही है, उस पर क्या कहना है आपका?
मैं इसकी बिल्कुल निंदा करता हूँ, ऐसा लाठीचार्ज नहीं होना चाहिए। इनको एक बात सोच के चलनी चाहिए, जितने मंत्री हैं, पुलिस वाले हैं या मुख्यमंत्री हैं, जितने चेयरमैन, जितने लोग हैं, यदि शिक्षित हुए तो अध्यापकों से हुए, गुरुओं से हुए। गुरु का हमेशा सम्मान करना चाहिए। एक चाणक्य जी थे जिनका पूरी दुनिया आज नाम लेती है, उनके कारण चंद्रगुप्त राजा बना, राजा की कुर्सी तक पहुंचा। ऐसी बर्बरता नहीं कभी होनी चाहिए, उनको गुरुओं का सम्मान। अरे कम से कम एक बात तो बताओ भाई, जो आप किसान आंदोलन की बात कर रहे हैं, किसानों का जो मुद्दा है सेंटर का मुद्दा है, लेकिन अध्यापकों का मुद्दा तो हरियाणा सरकार का, वो तो सुलझा सकेंगे नहीं सुलझा सकते।
हाँ। बिल्कुल सुझा सके।
उन लड़कियों का जो बेचारी पढ़ाती हैं, और उन लड़कों का क्या कसूर है जिन लोगों ने इतनी स्टडी करी और उसके बाद बेचारों को लट खाने पड़ रहे हैं। ऐसा कभी नहीं होना चाहिए ज़िंदगी के अंदर। यदि आप किसान मुद्दा तो सेंटर का, चलो कोई बात नहीं, मान लिया जी सेंटर सुलझावेगा, लेकिन ये मुद्दा तो अपना था। और पंचकूला के अंदर आप अध्यापकों की सफाई कर रहे हो लाठी मार मार कर। आप कभी पांच सेक्टर में जाना, वहाँ पे बस स्टैंड भी है, सारे बड़े बड़े ऑफिस हैं। हर हम कहते हैं ना, सोच मुक्त पंचकूला, खुले में सोच कोई नहीं जाता। मेरा घर वहीं पे है भाई, पाँच सौ लोग कम से कम डब्बा उठा के डेली खुले में सोच जाते हैं।
कौन से सेक्टर में, कौन से एरिया में?
पांच सेक्टर में पंचकूला के अंदर बदबू के ढेर हैं। आप चार सेक्टर की जहाँ पे बड़े बड़े ऑफिस हैं उसकी बैक साइड में आके देखो, गंदगी, यस यस यस, गंदगी के ढेर पड़े हैं, गंदगी के ढेर पड़े हैं।
आप बड़ा आरोप लगा रहे हो कि मोदी साहब तो कह रहे हैं मैंने शौचालय बना दिया है, मैंने तो शौचालय बना दिया है।
चार सेक्टर में, कोई सेक्टरों में जाओ साइडों में, और वहाँ पे खुले में पार्कों के अंदर भी लोग खुले में सो जाते हैं।
कौन लोग हैं वो?
अरे झोपड़पट्टी है वहाँ पे।
हम्म।
और जो ये बात करते हैं ना, पीछे सत्तर हज़ार लड़कों का बेचारों का टेस्ट हुआ पांच सेक्टर के अंदर। मैं उनसे पूछा हूँ कि वहाँ कहाँ बाथरूम जाएँ, कहाँ फ्रेश होने के लिए जाएँ, कोई व्यवस्था नहीं है। बेचारे कहाँ जाएंगे, खुले में जाएंगे ना, बाथरूम भी करेंगे, पार्क में करेंगे ना, तो कोई व्यवस्था बनाई है आपने? कोई व्यवस्था नहीं। दो बार तो बारिश आई और बेचारे युवा भीगते रहे। उनकी जो पुलिस की थी, अभी पुलिस की थी, सत्तर हज़ार युवाओं ने पेपर दिया और बेचारे धूप के अंदर तड़पते रहे, ठंड में, और बेचारे बरसात के अंदर भी।
कौन सा युवा, मतलब वो किस चीज़ की ट्रेनिंग देने है? अच्छा,
और वो खा खुले में जाएंगे ना, सोच कहाँ जाएंगे। और वहाँ इतनी झोपड़पट्टी बनी हुई है, उनका बेचारों का तो कोई जाने का कोई समाधान करो, शौचालय बनाओ। और नहीं बना सकते तो फिर उनको कहीं अजीब जगह शिफ्ट करो जहाँ पे शौचालय हो। तो क्या बात करते हो? पांच सेक्टर का पंचकुला का जो बस स्टैंड है वो आज तक जर्जर स्थिति में है, आज तक वो नहीं बना। अरे हम उनको तो लाठी चार्ज कर रहे हैं, कम से कम अपने आप को तो सुधारो। सबसे पहले अपने आप को सुधारना बहुत ज़रूरी है।
ज्ञानचंद गुप्ता एमएलए की भी गलती है।
चाहे कोई भी हो, इसके अंदर मैं ये नहीं कहता कि ज्ञानचंद जी हैं या हम, हमारा मेयर भी हमारा है, स्पीकर साहब भी हमारे हैं, सरकार भी हमारी है, मोदी जी भी हमारे हैं, उसके बाद भी काम नहीं होता। लेकिन काम तो काम है, जो खुले में सोच जाते हैं ना, गंदगी फैलती है। हमें मुंह ढक के पूरी दुनिया मुंह ढक के घूमती है वहाँ पे, आप जाके देखना। लेकिन ये तो अपना अंधा कानून है, कोई सुनता ही नहीं है, चल रहा है चलने दो, हम क्या कर सकते हैं विनय भाई, आप भी कुछ नहीं कर सकते। आप ज़्यादा मुद्दे उठाओगे आप भी जेल पहुँच जाओगे। मैं तो ताज़ी ताज़ी जेल काट के आया हूँ, और ज़्यादा मत पूछा करो, दोबारा फिर khattar साहब भी ठोक देंगे भाई, बच्चे ही पढ़ने हैं।
ठीक है। तो ये थे हमारे साथ रॉकी मित्तल, जिन्होंने बताया कि भ्रष्टाचार के मुद्दे उठाने पर उन्हें जेल जाना पड़ा। बहुत ही बेबाक तरीके से और हंसी मजाक के तरीके से उन्होंने हमारे सवालों का जवाब भी दिया। आशा करते हैं कि आ, आगे से भी वो हमारे साथ जुड़ेंगे तो ऐसा ही अंदाज उनका बना रहेगा। ये थी खास पेशकश। मैं डॉक्टर विनय गुप्ता, SANSAR KRANTI से देसी देख बिना ब्रेक, और मेरे सहयोगी कैमरामैन अमित घनकस के साथ।